Hello everyone, welcome to STRC Future. So what a jittery market today. आज का मार्केट बहुत ही ज़्यादा जिटरी था। मार्केट ने up move, down move, up move काफ़ी अच्छा दिखाया और ओवरऑल मार्केट ने आज टू वीज बनाए। सबसे पहले मार्केट ऊपर गया, then उसके बाद मार्केट अगेन डाउन, then उसके बाद अगेन अप। सो ऐसे मार्केट के अंदर ट्रेड करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। ओवरऑल मार्केट का सिनेरियो जब यहाँ से जब पलटा तो काफ़ी ज़्यादा एक परेशानी होने लगी कि कैसे इस मार्केट को हैंडल किया जाए। स्टॉप लॉसेस कंटिन्यूसली हिट हुए और ओवरऑल ऑप्शन सेलर के लिए आज बहुत ही बैड डे हम कह सकते हैं, क्योंकि कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। सो, सबसे पहले मार्केट ने क्या एक सिनेरियो था कि जब मार्केट ओपन होता है और उसके बाद मार्केट एक बहुत अच्छी वीक रिवर्सल बनाता है तो ठीक है, कंटिन्यूसली एक अप मूव पॉसिबल था, लेकिन डाटा के अकॉर्डिंग डाटा के अकॉर्डिंग टोटली वहाँ पे जो नेगेटिव सेंटिमेंट्स बने हुए थे, लेकिन सुबह सुबह ही जो कॉल राइटर्स थे उन सबको ट्रैप कर दिया गया और मार्केट यहाँ से कंटिन्यूसली अप चली गई। लेकिन as per data data validity होनी ही थी, मार्केट यहाँ से नीचे आना ही था। तो मार्केट ने एक ऊपर जो हाई लेवल है 15,600 के ऊपर उसने क्लोजिंग एंड जैसी क्लोजिंग करी उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली फॉल होने लगा और मार्केट कंटिन्यूसली गिरते गिरते पंद्रह हज़ार चार सौ के ऊपर वापस आके खड़ा हो गया। जब मार्केट 15,400 पे आया, then उसके बाद जो ये मूव अप थी ये एक बहुत ही ज़बरदस्त मूव थी और definitely this is the time कि कुछ समय के लिए मार्केट से अब मैं भी दूर होने वाला हूँ बिकॉज ऑफ दिस रीज़न कि मार्केट की इतनी वॉलेटिलिटी को कैसे हैंडल किया जाए और कैसे समझा जाए कि मार्केट पहले 200 पॉइंट अप भी चला जाता है, फिर 300 पॉइंट माइनस भी चला जाता है, उसके बाद वापस 250 पॉइंट प्लस भी हो जाता है। Same with the bank Nifty. Bank Nifty में भी कुछ ऐसा ही मूवमेंट थे, जैसे कि आ, अगर अपने Banknifty का चार्ट देखते हैं ध्यान से तो Banknifty का तो मूवमेंट और भी ज़्यादा खतरनाक था। सबसे पहले Banknifty के अंदर ओवरऑल मार्केट जो है पंद्रह नौ सौ के पास, बत्तीस नौ सौ के पास शुरू होती है और यहाँ तक जो ऊपर हाई मार के आती है वो नियर अबाउट जो <clears throat> तैंतीस हज़ार चार सौ तक चली जाती है। देन उसके बाद अगेन डाउन आती है और वो बत्तीस हज़ार सात सौ तक चली जाती है। देन बत्तीस हज़ार सात सौ से वापस जो है तैंतीस हज़ार एक सौ अस्सी के आसपास जाके वहाँ पे क्लोजिंग देती है। तो ये जो मूवमेंट है नियर अबाउट कितने हज़ारों की मूवमेंट थी, तो डेफिनेटली ये बहुत ज़्यादा एक डिप्रेसिव मोड था। मार्केट के अंदर कंटिन्यूसली स्टॉप लॉस हंट ऊपर की तरफ भी, नीचे की तरफ भी और अगेन ऊपर की तरफ भी। तो ये इतने जो स्टॉप लॉसेस थे इसको कोई भी मैनेज नहीं कर सकता था कि मार्केट ने ऐसा क्या सिनेरियो किया। सो, अगर अपने बात करते हैं F I S D I S data की, तो F I S D I S की ने आज कोई खास यहाँ पे बाइंग और सेलिंग के लिए नहीं प्रेशराइज़ किया है। ओवरऑल मार्केट के अंदर जो सिनेरियो है उसी के अकॉर्डिंग इन्होंने दो हज़ार तीन सौ उन्नीस करोड़ की सेलिंग करी है एफ I S ने और यहाँ पे चौबीस सौ करोड़ की बाइंग हुई है। लेकिन एक चीज़ देखने वाली है कि जितना मूवमेंट सात हज़ार आठ सौ करोड़ की सेलिंग के टाइम भी इतना एफ I Is का नहीं हुआ था जितना तेईस सौ करोड़ के अंदर एक्सपायरी इतनी ज़्यादा वोलेटाइल इन्होंने बना दी है। ओवरऑल अब ऐसा कह सकते हैं प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग कि मार्केट यहाँ से एक बुलिश व्यू लेके जा सकता है। तो अगर अपने सिनेरियो देखें, सबसे पहला सिनेरियो अगर मैं देखता हूँ प्राइस एक्शन का, तो प्राइस एक्शन अब यहाँ से बुलिश नज़र आती है। अब डेफिनेटली यहाँ से एक बॉटम बन चुका है और बॉटम मार्केट को यहाँ से अप लेके जा सकता है। अगर अपने सेकंड सिनेरियो की बात करें FII डाटा की, तो FII still negative zone के अंदर ही है। हो सकता है कि अब वो अपनी लॉन्ग पोजीशन यहाँ से क्रिएट कर चुके हों और डेफिनेटली ऑप्शंस ट्रेडिंग या फिर अपने बोलें कि इनका जो ओवरऑल जो मोटिव रहता है वो रहने वाला है कि अब हम इसको फ्यूचर को लॉन्ग करेंगे या फिर कॉल को लॉन्ग करेंगे या फिर पुट को शॉर्ट्स करेंगे। लेकिन अभी तक अपने अगर Optionchain Data की बात करें तो Optionchain Data के अंदर अभी किसी भी प्रकार का कोई खास मूवमेंट नज़र नहीं आ रहा है जो नेक्स्ट एक्सपायरी है, बिकॉज उसका डाटा अभी बना नहीं है। वो धीरे धीरे डाटा जब क्रिएट होगा तब उसके बाद समझ में आएगा कि नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए क्या जो उनका सिनेरियो है वो बन रहा है। ओवरऑल आज भी अगर देखा जाए तो इतना कोई खास यहाँ पे वर्क नज़र नहीं आ रहा है। All right, so let's see कि क्या होता है उस दिन। And option chain data is not updating, okay, ये अपडेट नहीं है अभी, अपडेट अपडेट होते ही we will discuss about it. तो ओवरऑल ऑप्शन चेन के अंदर भी कुछ खास कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड नहीं हुए हैं। तीस जून की मैं देख रहा हूँ। ऑल राइट, सो कुछ भी यहाँ से पता नहीं लगा जा सकता कि अब मार्केट के अंदर क्या पोजीशन यहाँ पे बन रही है। दोनों साइड जो है इक्वल जैसी पोजीशन ही वो क्रिएट कर रहे हैं। सो ओवरऑल मार्केट यहाँ से बुलिश व्यू के साथ मैं यहाँ पे जाऊँगा और my vote for bullish. Now market एक रिवर्सल जोन के अंदर है, सो मार्केट यहाँ से प्रॉपरली बुलिश होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बन चुकी है, क्योंकि जो थर्ड मूव आया था उसके अंदर ऐसा लग रहा था कि फ्रेश बाइंग हुई है बहुत अच्छे तरीके से, कोई शॉर्ट शॉर्ट रैली नहीं थी। फ्रेश बाइंग के साथ मार्केट यहाँ से अप मूव जा सकता है। सो अब अब आप किसके अंदर ट्रेड कर सकते हो? सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर अपने बात को ध्यान से समझें कि आपको यहाँ पे शेयर्स के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। शेयर्स जैसे कि RELIANCE, जैसे कि आप यहाँ से और जा सकते हो, HDFC बैंक के लिए जा सकते हो, या फिर आप स्टील सेक्टर के अंदर जा सकते हो, टाटा स्टील्स, या फिर आप देख सकते हो शेयर्स जैसे कि WIPRO. अब आईटी सेक्टर्स का जो है सबसे अच्छा बूम आने की तैयारी है, क्योंकि आईटी सेक्टर बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका था। तो अब WIPRO, टीसीएस, इन सब शेयर्स के अंदर इन्वेस्ट आप कर सकते हो। So I am not a financial adviser, so जो भी आपको शेयर इन्वेस्ट करने हैं इसके लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर एडवाइज कीजिएगा। I am definitely not not personally liable for your losses. So all the very best, I hope you enjoy this podcast. आप जो भी डिसीजन लें, this is the right time to take the decisions. So thank you very much, all the very best.